Hello students, स्वागत है आपका ग्लोरियस स्टडी पॉइंट क्लास में। मैं Shivam Sharma. स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम मॉक टेस्ट थ्री आपका स्टार्ट करने जा रहे हैं। ठीक है, इस वीडियो में जो क्वेश्चन आपके लिए हम लाए हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री के जो क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन हैं जो शायद कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपने पढ़े ना हो और कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपने पढ़ रखे होंगे, जिनका एग्जाम सिक्सटीन तारीख को है, यानी सोलह तारीख से एग्जाम स्टार्ट है। जिनका एग्जाम सोलह तारीख को है उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है, जिससे उनको एग्जाम में क्वेश्चन काफ़ी देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि उनके सारे क्वेश्चन के आंसर जो है बिल्कुल करेक्ट जा सकें। ठीक है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, इससे पहले के जो मॉक टेस्ट हैं वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। ठीक है, सारे जो पिछले मॉक टेस्ट हैं उनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उसमें जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करें। सबसे पहला क्वेश्चन हम यहाँ देखेंगे। यहाँ पे लिखा है आपके सामने साफ साफ, पर्दे पर उत्तल लेंस द्वारा वस्तु की वास्तविक आकृति बनती है। पर्दे पर उत्तल लेंस द्वारा क्या होता है, वस्तु की वास्तविक आकृति बनती है। यदि उत्तल लेंस की ऊपरी भाग को अपारदर्शी कागज से क्या कर दिया जाए, ढक दिया जाए, तो छवि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। यानी कहने का मतलब क्या है, अगर उत्तल लेंस से अगर किसी ऑब्जेक्ट यानी वस्तु का जो वास्तविक प्रतिबिंब बनता है यानी आकृति बनती है, तो ये कह रहा है कि उत्तल लेंस के कुछ भाग पे ऊपरी वाला जो हिस्सा है उस पर क्या अपारदर्शी, जिसके आर पार हम देख ना सकें, ऐसे कागज़ से ढक दिया जाए तो कैसी छवि, उसकी छवि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन हमारे क्या कह रहा है देख लेते हैं। पहला ऑप्शन हमसे बोल रहा है वस्तु के केवल नीचे निचले भाग की ही छाया प्राप्त होगी, एक ऑप्शन ये है। दूसरा बोल रहा है वस्तु के केवल ऊपरी भाग की ही छवि प्राप्त होगी। दूसरी बात बोल रहा है कोई भी छवि प्राप्त नहीं होगी। और लास्ट वाला ऑप्शन बोल रहा है आपको वस्तु की पूर्ण छवि प्राप्त होगी परंतु उसकी तीव्रता कम हो जाएगी। तो इसमें देखेंगे आप फर्स्ट वाला ऑप्शन तो आपका होगा नहीं, क्योंकि वस्तु के केवल निचले भाग भाग की बात कर रहा है, ऐसा होगा नहीं क्योंकि खाली ऊपरी ऊपरी भाग को ढका जा रहा है, बीच का पोर्शन नहीं ढका जा रहा है। पहला वाला तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। और वस्तु के केवल ऊपरी भाग की छवि प्राप्त होगी, ऐसा होगा नहीं क्योंकि ऊपर वाला भाग तो क्या है ढक दिया जा रहा है। और कोई छवि प्राप्त ना होने का ये तो कोई ऑप्शन में मतलब ही नहीं बैठता, तो आपका डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ देखेंगे आप क्या लिखा हुआ है, समुद्र के जल का रंग नीला होने का क्या कारण है। इन समुद्र का जल जो नीला होता है उसका कारण क्या है, इसके ऑप्शन देख लेते हैं कौन कौन से आपको दे रखे हैं। पहला बोला है समुद्र जल में उपस्थित अशुद्धि द्वारा नीले रंग की रोशनी का अपवर्तन, बिल्कुल गलत बात है, ये तो होगा नहीं। पानी द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन, ये बिल्कुल राइट आंसर है आपका, बी वाला बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, पानी के प्रकीर्णन के कारण ही ऐसा होता है। आगे बात करेंगे थर्ड क्वेश्चन की। यहाँ पे देखेंगे आप थर्ड वाले क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि वायु सॉरी वायु में स्रोत और परावर्तक के बीच न्यूनतम दूरी लगभग कितनी होनी चाहिए ताकि प्रतिध्वनि को सुना जा सके? तो इसका आंसर जो आपका राइट रहेगा, इसमें जो आपका दूरी रहनी चाहिए सेवन पॉइंट टू मीटर होनी चाहिए। आपका ये आंसर बिल्कुल राइट रहेगा। यानी जो उन दोनों के बीच का डिफरेंस रहेगा वो न्यूनतम कितना होना चाहिए, सेवनटीन पॉइंट टू मीटर होना चाहिए। आगे बात करते हैं फोर्थ वाले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शुष्क सेल में प्रयुक्त कैथोड है, यानी शुष्क सेल जो होता है उसमें जो प्रयुक्त कैथोड होती है वो कौन सी होगी, वो होगा आपका जस्ता। ठीक है, जस्ता इसका बिल्कुल राइट आंसर है। फिफ्थ वाले की हम बात करते हैं। फिफ्थ वाले में बोला जिस ताप पर द्रव का वाष्पदाब एक वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है उस ताप को कहते हैं। यानी कह रहा है कि जिस ताप पर, यानी ऐसे टेम्परेचर जिस पे लिक्विड जो है वो क्या होगा, वाष्पदाब, लिक्विड का जो वाष्पदाब होगा वो किसके होगा, वन वायुमंडलीय, यानी एक वायुमंडलीय दाब के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो उसका वो उस ताप को आप क्या कहेंगे, तो आपका क्या होगा, क्वथनांक हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, क्वथनांक। आगे हम बात करते हैं फोर सिक्स वाले क्वेश्चन की। सिक्स वाले क्वेश्चन के आंसर क्वेश्चन ऑप्शन आप देखेंगे, पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं फिर ऑप्शन की बात करें। जल विद्युत संयंत्र संयंत्र में क्या होता है, देखो ऑप्शन पढ़ते जाएंगे, जो ऑप्शन ठीक लगेगा उसी को हम राइट कर लेंगे। आपको आंसर मैं बता देता हूँ। देखें क्या लिखा, संचित जल की स्थिति ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। बिल्कुल सही बात है। जल विद्युत संयंत्र में क्या होता है, संचित जल की जो स्थिति ऊर्जा होती है वो किस में रूपांतरित हो जाती है, विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित हो जाएगी, यानी विद्युत में रूपांतरित वो हो जाती है। आगे देखेंगे सेवन्थ वाले का, यहाँ पे लिखा है किसी ग्रह की सतह पर जी का मान निर्भर करता है। देखो कह रहा है जी का जो मान है किस पर निर्भर करता है, केवल द्रव्यमान पर, ऐसा नहीं होगा बिल्कुल। केवल ग्रह की त्रिज्या पर ऐसा नहीं होगा, द्रव्यमान और त्रिज्या दोनों पर, ये बिल्कुल राइट हो जाएगा। सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है। आगे बात करते हैं विभवांतर का मापक यंत्र, यानी विभवांतर को आप किसके द्वारा नापते हैं। देखो ये क्लास टेंथ का क्वेश्चन है, तो विभवांतर को आप नापने के लिए वोल्ट मीटर का यूज़ करते हैं, करंट को नापने के लिए मीटर का यूज़ होता है। ठीक है, ठीक है, समझ गए आप, करंट को नापने के लिए इसका अमीटर का यूज़ किया जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं यहाँ पे नाइन्थ वाले क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नाइन्थ वाले क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है देखेंगे यहाँ पे ध्यान से आप। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की परिघटना, यानी वैद्युत चुंबकीय प्रेरण यानी जिसे आप विद्युत चुंबकीय प्रेरण इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन जिसे आप बोलेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, सॉरी इलेक्ट्रोस्टैटिक तो उसके लिए हो जाएगा विद्युत विभव के लिए, यह आपका ये आएगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जिसे आप बोलेंगे, उसकी घटना क्या होती है उसके बारे में हम बात करेंगे। देखो लिखा है किसी वस्तु का किसी वस्तु को आवेशित करने की प्रक्रिया हमारा क्या वैद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाती है, ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होता है इसमें। ठीक है, इसमें किसी कुंड कुंडली में वैद्युत धारा प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होने की प्रक्रिया, ये भी बिल्कुल गलत है। आगे बात करते हैं यहाँ पे ऑप्शन देख लेते हैं। कुंडली तथा चुंबक के बीच आपेक्षिक गति के कारण कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होती है, ये बिल्कुल राइट हो जाएगा, ये बिल्कुल सही है। कुंडली तथा चुंबक के बीच आपेक्षिक गति के कारण कुंडली में क्या होती है, प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। ये हमारा क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहलाता है। आगे बात करते हैं हम, फटाक से हम पचास के पचास क्वेश्चन एकदम से सेट में लगा लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फटाक से हम निपटा लेते हैं इनको। एक तोप से एक गोला हवा में छोड़ा जाता है, तब वह गोला बीच में ही हवा में फट जाता है, इसलिए इसके लिए सही विकल्प चुनिए। क्यों ऐसा क्यों होता है कि गोला जो बीच में फट जाता है उसका कारण क्या होगा? संवेग बढ़ जाता है, संवेग घट जाता है, गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है और गतिज ऊर्जा घट जाती है। देखो ये बोल रहे हैं एक तोप से एक गोला हवा में छोड़ा जाता है तब वह गोला बीच में हवा में फट जाता है, तो इसका कारण क्या होगा? उसकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी, इस कारण ही ऐसा होता है। यानी थर्ड वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। हम बात करते हैं इलेवेंथ वाले क्वेश्चन की। इलेवेंथ वाले क्वेश्चन आप देखेंगे क्या लिखा है, प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, तो ये सबसे कम होता है लाल रंग में, नहीं लाल रंग की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है, प्रकीर्णन उसका क्या होता है, कम होता है, ठीक है। आप यहाँ पे बात करेंगे अगले वाले को देखेंगे, किसी चालक तार में वैद्युत धारा का प्रवाह होता है, किसी चालक तार में वैद्युत धारा का प्रवाह होता है किसके कारण होता है यह आप बताएंगे। किसी चालक तार में वैद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है, वो आपका होगा मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण। यानी किसी तार में यानी मुक्त इलेक्ट्रॉन अगर गति करेंगे तो उसमें क्या होगा, करंट फ्लो होने लग जाएगा। आगे बात करते हैं हम थर्ड वाले क्वेश्चन, थर्टीन वाले क्वेश्चन की। जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है, यानी किसमें आपको ज़्यादातर परिवर्तन अपवर्तन देखने को मिलता है। तो आप इस वाले का आंसर क्या करेंगे, स्वच्छ मंडल यानी कार्निया पर ऐसा होता है, ठीक है, कार्निया पर ऐसा होता है। आगे बात करेंगे फोर्टीन वाले क्वेश्चन की। आप यहाँ देखेंगे निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता, यानी लेंस बनाने के लिए कौन सा पदार्थ आपका प्रयोग में नहीं लाया जाता, तो आपका मिट्टी, मिट्टी के लिए को, को उपयोग लेंस बनाने में नहीं किया जाता। यहाँ पे बात करेंगे आगे हम फिफ्टीन वाले क्वेश्चन की। फिफ्टीन वाले क्वेश्चन में आप देखेंगे बोल रहा है कि समतल दर्पण के सामने एक वस्तु दर्पण से दस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है तो दर्पण पर प्रतिबिंब बनेगा, उसकी दूरी क्या होगी। देखो समतल दर्पण की बात कर रहा है तो जितनी दूरी पर वस्तु रखी रहती है उतनी दूरी पर ही उसका प्रतिबिंब बनता है। तो फिफ्टीन वाले का आंसर कौन सा रह जाएगा, बी वाला आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे किसी माध्यम में, यानी कह रहे हैं किसी माध्यम में ध्वनि की चाल निर्भर करती है, यानी किसी माध्यम में अगर ध्वनि की चाल की बात करें तो वो किस पर निर्भर करेगी। सिक्सटीन वाले का आंसर आप देख लेंगे, प्रत्यास्थता तथा घनत्व दोनों पर ही क्या करती है, निर्भर करती है। आगे हम बात कर लेते हैं अगले वाले क्वेश्चन की। यहाँ पे हमसे बात कर रहे हैं सेवनटीन वाले में हमसे क्या कह रहा है कि जब एक कूलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने के लिए एक जूल कार्य किया जाता है तब विद्युत सुचालक में दो बिंदुओं के मध्य उत्पन्न विभवांतर हमारा कितना होता है, तो वो हमारा एक वोल्ट होगा, ठीक है। विभवांतर कितना होगा, एक वोल्ट, यानी सेवनटीन वाले का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। यानी ये हमारा क्या आता है, एक वोल्ट को भी परिभाषित करता है कि एक कूलाम आवेश को जब हम एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाते हैं तो उसको एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में हमें एक जूल कार्य करना पड़ता है, तो वो हमारा एक वोल्ट के बराबर होता है। ये हमारा क्या है, क्लास टेंथ का टॉपिक है, जिसमें आप जब विद्युत विभवांतर पढ़ेंगे तो उसमें इसको एक वोल्ट को हम डिफाइन करते हैं, यानी इसे परिभाषित करते हैं, तो उसकी परिभाषा आपको यहाँ दे रखिए। किसी पिंड का जड़त्व किसी पिंड का जड़त्व क्या है, इस बारे में हम बात करेंगे एटीन वाले के। तो बोला उसकी चाल बढ़ाता है, उसकी चाल कम करता है, उसकी गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करता है, बिल्कुल राइट रहेगा। इनर्शिया यानी जड़त्व का क्या काम करता है, उसके मार्ग में बाधा उत्पन्न करना, यानी जड़त्व का विरोध, गति की अवस्था का विरोध करता है। परिवर्तन गति की अवस्था में क्या है, जब परिवर्तन किया जाएगा तो उसका क्या करेगा, ये विरोध करता है, ठीक है। यानी मोशन का फर्स्ट लॉ आप देखेंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं हम नाइनटीन वाले क्वेश्चन है, किसी वस्तु को द्रव में डुबोए जाने पर यदि वस्तु ऊपर की ओर आकर तैरने लगती है तब वस्तु पर कार्यरत उत्प्लावन बल वस्तु के भार से क्या होगा। देखो बोल रहा है कि किसी वस्तु को द्रव में डुबोए जाने पर यदि वस्तु ऊपर की ओर तैरने लग जाती है तो तब वस्तु पर कार्यरत उत्प्लावन बल वस्तु के उससे क्या होगा, अधिक होगा, क्योंकि देखो अगर वो कम होता तो उससे क्या हो जाती, डूब जाती, बट अगर वो क्या है उसमें तैर रही है तो उत्प्लावन बल का मान क्या होगा, वस्तु के भार से क्या होगा, ज़्यादा होगा। ट्वेंटी वाले क्वेश्चन को हम देखेंगे। यहाँ पे हमसे बोल रहा है मान लीजिए, मान लिया बिल्कुल, कोई लड़का दस मीटर पर सेकंड की नियत चाल से चल रहा है, मेरी गो राउंड झूले पर सवारी का आनंद ले रहा है, मेरी गो राउंड झूले क्या ले आनंद दस मीटर पर सेकंड की उसकी स्पीड है। इससे ज्ञात होता है कि वह लड़का त्वरित गति में है, यानी सी वाला, ठीक है। जब वो मीटर पर सेकंड के उससे यानी गति करते जा रहा है तो हमें पता चल रहा है कि वह त्वरित गति यानी उसके उसमें गति में क्या है, त्वरण मौजूद है, यानी सी वाला आपका बिल्कुल राइट है। विराम अवस्था में यानी जब गति कर रहा है तो विराम अवस्था में होने का मतलब ही नहीं है बिना त्वरण के गमन है, यानी कोई भी गति हो रही है तो उसमें त्वरण जरूर होगा, ऐसा तो नहीं है, ठीक है। एक समान वेग से गमन कर रहा है ये नहीं होगा क्योंकि उसमें एक समान ऐसा कुछ बोला नहीं है, ठीक है। लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान, यानी लघु पतन के समय जो विद्युत धारा का मान होता है वो क्या होता है, बहुत अधिक बढ़ जाता है, ठीक है। यानी जब शॉर्ट सर्किट होता है तो उसमें क्या होता है, धारा का मान आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। आगे बात करते हैं, यहाँ पे देखेंगे चार ओम के चार प्रतिरोध, यहाँ लिखा है चार ओम के चार प्रतिरोध एक दूसरे के समांतर क्रम में जोड़े गए हैं तो तुल्य प्रतिरोध, देखो चार ओम के चार प्रतिरोध यानी एक बट्टा चार, एक बट्टा चार, एक बट्टा चार करके आएंगे तो आपका आंसर आ जाएगा एक ओम। आपका आंसर कितना आ जाएगा, एक ओम। बाईस वाले का डी वाला बिल्कुल राइट हो जाएगा। न्यूमेरिकल है, देखो इसे करेंगे कैसे आप, ये भी समझा देता हूँ मैं आपको। जैसे आप मान लीजिए इसका फॉर्मूला जो समांतर क्रम का फॉर्मूला होता है one upon R upon is equal to sorry one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four, ठीक है। सबको आप जोड़ देंगे पर बट्टे में लिखेंगे। अब इसको आप सोल्व कैसे करना है, हमने एक बट उसका मान निकालना तो यहाँ लिखेंगे वन अपॉन are बराबर एक बट्टा चार प्लस एक बट्टा चार ठीक है, प्लस एक बट्टा चार प्लस एक बट्टा चार, यानी चार हैं, चार प्रति वो चार बार हमने लिख दिया। जब आपका जो नीचे वाला डिनोमिनेटर, जिसे आप क्या बोलते हैं हिंदी में हर बोलते हैं, जब आपका हर समान हो तो नीचे वाला नंबर वैसे ही आ जाता है और ऊपर वाले जितने भी नंबर होते हैं सब वैसे के वैसे जुड़ जाएंगे। एक प्लस एक प्लस एक प्लस एक, यानी कितना है चार आ जाएगा। चार को चार से काटेंगे तो आपका एक आ जाएगा, यानी एक ओम आपका यहाँ पे हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री वाले की बात करें, अनुदैर्ध्य तरंगे संचारित होती संचरित होती हैं। अनुदैर्ध्य तरंगे कहाँ संचरित होती हैं इस बारे में हम बात करेंगे तो ये आपका होंगे उपरोक्त सभी में, यानी ठोस, गैस, द्रव्य तीनों में क्या होती हैं, संचरित रहती हैं। आप देखेंगे यहाँ पे बोला है बिजली के बल्ब का फिलामेंट का बना होता है डैश डैश, यानी किसका बना हुआ, डैश डैश भी है फिलामेंट के बाद, तो किसका बना होता है इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, वो आपका बना होता है टंगस्टन का। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ पे बात करेंगे हम ट्वेंटी फाइव वाले क्वेश्चन की। जल स्थानांतरण के सिद्धांत की खोज का प्रतिपादन इनमें से किसने किया, यानी जल स्थानांतरण की जो सिद्धांत है उसकी खोज का प्रतिपादन किसने, इनमें से किसने किया था, तो वो आपका कौन था जिसने किया था, आर्किमिडीज ने किया था। किसने किया था, आर्किमिडीज ने किया था जल स्थानांतरण के सिद्धांत का प्रतिपादन। आगे बात करते हैं हम, एक तत्व अभिक्रिया में एक इलेक्ट्रॉन त्याग कर एम प्लस प्रकार का धनायन बनाता है, ठीक है, तत्व होगा, यानी वो तत्व क्या होगा उसके बारे में आपको बताना है, तो वो तत्व आपका क्या होगा, धातु, यानी धातुओं पे हमेशा क्या आता है, धनायन आता है, और जो हमारी अधातु होंगी उन पे क्या आएगा आपका, ऋणायन आएगा। मृदा धातु है, सॉरी मुद्रा धातु है, ठीक है, मुद्रा धातु कौन सी है इनमें से, जो आपकी मुद्रा धातु है वो आपकी कौन सी रहेगी, जो डी वाला यानी कॉपर जो आपकी मुद्रा धातु है, डी वाला आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पे हम बात करेंगे, अगर आप द्रव्यमान और भार में अगर संबंध दिखा रहे हैं तो द्रव्यमान और भार में अगर आप संबंध दिखाएंगे तो किस तरीके से दिखाएंगे आप इसको, संबंध को जो दिखाएंगे, आपको पता है कार्य बराबर होता है द्रव्यमान, द्रव्यमान गुणा कार्य बराबर होगा द्रव्यमान गुणा ग्रेविटी यानी गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वीय त्वरण, ठीक है, कार्य बराबर क्या हो जाएगा, द्रव्यमान गुणा गुरुत्वीय त्वरण, तो आपका B W is equal to M G आपका हो जाता है, ठीक है। आगे बात करें ट्वेंटी नाइन वाले की, ट्वेंटी नाइन वाले ऑप्शन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन की बात करते हैं। हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या कितनी होती है, हाइड्रोजन नाभिक, हाइड्रोजन परमाणु जो है उसके नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या कितनी होगी, एक होगा। हाइड्रोजन के में परमाणु की संख्या कितनी होती है, एक होगी। आगे बात करते हैं यहाँ पे थर्टीन वाले की हम बात करेंगे। यदि कॉपर को वायु में खुला रखते हैं तो उसकी भूरी चमकीली सतह धीरे धीरे अपनी चमक खो देती है तथा इस पर एक हरे रंग का परत जमा हो जाता है। यह निम्न में बनने का कारण है, किस यानी यह निम्न में बनने का कारण क्या है, किसके कारण ये बनता है। थर्टी वाले का आप देखेंगे आंसर जो आपका रहेगा C U C O three यानी कॉपर कार्बोनेट के।
ठीक है, कॉपर कार्बोनेट के कारण ऐसा होगा। आप यहाँ देखिए निम्न अभिक्रिया अपचायक पहचान कर लिखिए, यानी निम्न अभिक्रिया में अपचायक पहचान कर आपने लिखना है, यानी इसमें इस अभिक्रिया में कौन अपचायक होगा। तो यहाँ पे आप देखें F E two O three plus three C O, F E plus three C O two, यानी यहाँ पे हमारा क्या होगा, सी ओ जो है हमारा क्या हो जाएगा, अपचायक होगा, ठीक है। आगे हम बात करते हैं एसिटिल्डिहाइड का आई यू पी ए सी नाम क्या होता है। एसिटिल्डिहाइड जो होगा उसका आई यू पी ए सी नाम होगा एथेनल। क्या नाम होगा उसका, एथेनल, यानी बी वाला आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। हम आगे बात करते हैं एसिटिल्डिहाइड का जो, ठीक है, इससे पहले वाले क्वेश्चन थर्टी वाले में हमने आपको इसका सॉल्यूशन नहीं बताया था कि किस तरीके से सी ओ होगा, यानी सी ओ जो है हमारा क्या होगा, अपचायक होगा, क्योंकि इस अभिक्रिया में देखेंगे आप F E two O three जो दे रखा है उससे क्या होगा, ऑक्सीजन को अलग करके सी ओ जो है अपचायक का काम क्या क्यों कर रहा है, क्योंकि क्या करेगा इसमें, क्या करेगा F E three F E two O three में से ऑक्सीजन को अलग करके उसे सिर्फ अब एफ ई में ही क्या कर दे रहा है, अपचयित कर दे रहा है, तो इसलिए ये अपचायक का काम करेगा, यानी ठीक है। थर्टी टू वाले में आप देखेंगे एथेनॉल एसिटिल्डिहाइड का आई यू पी ए सी नाम क्या हो जाएगा, एथेनॉल हो जाएगा। आगे हम बात करते हैं बकमिंस्टर जो फ्लोरीन, बकमिंस्टर फुलेरिन का एक अपरूप है, किसका अपरूप है, बकमिंस्टर फुलेरिन किसका अपरूप है, ये आपका है कार्बन का, ठीक है। सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बात करते हैं, यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन को एक साथ ले लेते हैं फटाक से। आप यहाँ पे देखेंगे निम्नलिखित में अधातु तत्व है, अधातु कौन सा है, देखो यहाँ पे अब अधातु की हमने पहचान करनी है, तो आप यहाँ देखेंगे जो आपका एल्युमिनियम होगा वो आपका धातु होगा, आयरन आपका धातु है, जिंक आपका धातु है, बचा कुछ है एस जो है आपका क्या हो जाएगा, अधातु हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला बिल्कुल राइट हो जाएगा। थर्टी फाइव वाले में बोल रहा है A L P O four में ए आई की संयोजकता कितनी है, A L P O four में ए एल ए एल की संयोजकता कितनी है, तो ए एल की संयोजकता आप निकालेंगे, जब आप इनको बॉन्डिंग करेंगे तो उसके थ्रू आपको पता चल जाएगा कि इसकी संयोजकता कितनी है। थर्टी फाइव वाले की मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ क्योंकि मैंने तो निकाल रखा है, तो इसका थ्री आएगा आंसर, आपका थ्री संयोजकता इसकी आ जाएगी। आप नाम याद कर दीजिए, पेपर में अगर A L P O four आता है तो आप डायरेक्ट इसका आंसर थ्री लगा देंगे, ठीक है। आगे बात करें सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है, यानी सल्फर डाइऑक्साइड का जो जलीय विलयन होगा वो कैसा होगा, अम्लीय होगा, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन कैसा होता है, अम्लीय होता है। यहाँ पे आप बात करें थर्टी सेवन वाले क्वेश्चन की, यहाँ पे देखेंगे आप थर्टी सेवन वाले क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है, सार्वजनिक आपूर्ति हेतु पानी का पी एच मान किस श्रेणी में होता है, तो ये होता है सिक्स पॉइंट फाइव से लेकर एट पॉइंट फाइव के बीच में, ठीक है। थर्टी थर्टीन थर्टी सेवन का आंसर क्या रहेगा, सिक्स पॉइंट फाइव से लेकर एट पॉइंट फाइव के बीच में, यानी सार्वजनिक आपूर्ति हेतु पानी का पी एच मान किस श्रेणी में रखा जाता है, सिक्स पॉइंट फाइव से लेकर एट पॉइंट फाइव।
ठीक है, ब्यूटेनॉन के क्रियात्मक समूह, ब्यूटेनॉन ऑन की बात कर रहा है तो ऑन वाला ग्रुप आपका कौन सा होगा, बी वाला, यानी थर्टी एट का बी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। जिसमें सी ओ ग्रुप आता है वो आपका ऑन नॉन के लिए जो कीटोन कीटोन ग्रुप होता है, तो इसे नॉन की बात कर रहा है तो आपका बी वाला आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बात करते हैं थर्टी नाइन वाले की, निम्न में से समभारिक युग्म है, कौन सा समभारिक युग्म है? ठीक है, समस्थानिक, समभारिक, समभारिक यानी आइसोबार बोला जाता है। ठीक है, आप थर्टी नाइन वाले की बात करें, थर्टी नाइन वाले का आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा, नाइनटीन के फोर्टी ट्वेंटी के फोर्टी। ठीक है, यानी परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न तथा परमाणु भार क्या है इनके समान है। ठीक है, वही हमारे क्या होते हैं, समभारिक होते हैं। आगे बात करेंगे हम, प्रत्येक रासायनिक यौगिक में स्थित तत्व एक निश्चित भारानुपात में संयोग करते हैं, इस कथन को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? फोर्टी वाले का आंसर आप देखेंगे, इसको कहा जाए स्थिर अनुपात का नियम। यानी कह रहा है प्रत्येक रासायनिक यौगिक में स्थित तत्व एक निश्चित भारानुपात में, निश्चितता निश्चितता की बात कर रहा है तो वह स्थिर अनुपात का नियम ही होगा। आगे बात करते हैं, हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस कौन सी होती है? वो कृत्रिम गैस आपकी कौन सी होगी, वो होगी आपकी एसिटिलीन। कौन सी गैस होगी? एसिटिलीन। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप सारे क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से रट लें। ठीक है, किसी तत्व की परमाणु संख्या इकतीस है, वो तत्व कौन सा होगा, ये तत्व आपको बताना है, तो वो तत्व आपका होगा गैल गैलियम। ठीक है, कौन सा होगा? गैलियम होगा। वो तत्व आपका थर्टी वन जिसकी परमाणु संख्या है वो आपका तत्व कौन सा होगा? गैलियम होगा। फोर्टी टू वाले का आंसर आपका सी वाला हो जाएगा बिल्कुल। आगे हम बात करते हैं फोर्टी थ्री वाले की। यहाँ पे देखें सिलिकॉन है, सिलिकॉन आपका क्या है? सिलिकॉन आपका है एक उपधातु। सिलिकॉन आपका क्या है? एक उपधातु, ना तो धातु है ना अधातु है, या क्या है? उपधातु है। आप देखेंगे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की खोज का श्रेय किसे जाता है? इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? आप बताएंगे इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी। ठीक है, किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने। उसके बाद आगे बात कर लेते हैं, वायु का लगभग कितना भाग ऑक्सीजन है? वायु का लगभग कितना भाग ऑक्सीजन है, तो आपका हो जाएगा वन अनुपात पाँच, यानी एक अनुपात पाँच भाग क्या है उसका ऑक्सीजन है। यहाँ पे देखेंगे सी टू एच सिक्स किस प्रकार का हाइड्रोकार्बन है? सी टू एच सिक्स जो है किस प्रकार का हाइड्रोकार्बन है, तो ये हो जाएगा एल्केन। ठीक है, किस प्रकार का हाइड्रोकार्बन है? एल्केन। कृत्रिम सिल्क के रूप में कौन सा संश्लेषित रेशा जाना जाता है? ठीक है, कौन सा रेशा जाना जाता है, तो आपका हो जाएगा रेयॉन। कौन सा हो जाएगा? रेयॉन हो जाएगा। ठीक है, आगे की बात करते हैं हम, देखेंगे ऑक्सीजन के एक परमाणु का भार कितना होता है। यहाँ पे देखेंगे ऑक्सीजन के एक परमाणु का भार कितना होता है, sixteen upon six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री ग्राम। यानी ऑक्सीजन का परमाणु भार कितना होता है? सोलह। तो हमने एक मोल में निकालना है इसे, तो एक मोल में निकालने के लिए हम क्या करें, six point zero two two से टू टू इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री यानी एवोगाद्रो नंबर से इसे भाग कर देंगे।
आगे बात करते हैं हम, यहाँ पे देखा है हम खाली यहाँ इसमें इस वीडियो में पचास क्वेश्चन आपके क्लियर करेंगे। इसके बाद चलो इक्यावन वाला भी हम देख लेते हैं। इक्यावन वाले में हमसे क्या कह रहे हैं, चलो इक्यावन तक इसमें क्लियर कर लेंगे, ठीक है। और बाकी के जो क्वेश्चन है फिफ्टी क्वेश्चन है वो हम अपने कल जो वीडियो अपलोड करेंगे उसमें आपको बताएंगे। जिस ताप पर द्रव का वाष्पदाब वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है, तो जिस ताप पर आपका क्या होगा, वाष्पदाब वायुमंडलीय दाब के बराबर होगा, उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम उनचास वाले को हम क्या कहेंगे, क्वथनांक, ठीक है। ये क्वेश्चन अभी पहले भी आ चुका है। निम्न में से किस गैस का द्रवीकरण आसानी से होता है, यानी कौन सी गैस ऐसी है जिसको हम द्रव अवस्था में आसानी से बदल सकते हैं, तो इसका आंसर आप लगाएंगे बी वाला, यानी S O two sulphur dioxide. Last question है हमारा इस वीडियो का। इसके बाद जो आपका बाकी क्वेश्चन है वो हम अपने कल कल के वीडियो में, यानी जो कल वीडियो मॉक टेस्ट अपलोड करेंगे उसमें आपको पचास क्वेश्चन कंप्लीट करवाएंगे। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। आप यहाँ देखें जठर रस में उपस्थित एच सी एल का प्रमुख कार्य होता है। जठर रस यानी जो हमारे पेट में एच सी एल उपस्थित होता है उसका मुख्य कार्य क्या होता है इक्यावन वाले का, तो इक्यावन वाले का काम का निष्क्रिय पेप, पेप्सिनोजन को सक्रिय करना, ये बिल्कुल राइट है। भोजन के माध्यम को अम्लीय रखना, ये भी बिल्कुल सही है। निष्क्रिय प्रोरेनिन के सक्रिय करना, जब आपके दो राइट हो जाएंगे तीसरा वाला आपका ऑलरेडी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो आज के इस वीडियो में हमने इक्यावन क्वेश्चन यानी पचास प्लस क्वेश्चन आपके कंप्लीट करवा दिए हैं, ठीक है। बाकी के जो आपके पचास क्वेश्चन है वो हम कल आपको मॉक टेस्ट फोर के जरिए करवाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में आपने जितने क्वेश्चन करें इन सबको आप अच्छे से ध्यान में रखें ताकि आपके एग्जाम में इनमें से कोई सा भी क्वेश्चन पूछा जाए तो उसको आप इजीली क्या कर सकते हैं, टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.